दोस्तों, मेरा इंटरव्यू था TGT साइंस का नवोदय विद्यालय में और जैसे ही मैंने रूम में इंटर किया, कुर्सी पर बैठने के तुरंत बाद इंटरव्यू पैनल ने मुझसे ये पूछ लिया, इंट्रोड्यूस Yourself. अब इस एक लाइन के प्रश्न में बहुत कुछ समाया हुआ है और इसके उत्तर से आप अपने पूरे इंटरव्यू की दशा और दिशा तय कर सकते हैं। आप ये डिसाइड तो नहीं कर सकते कि वो क्या पूछेंगे, लेकिन उनको एक रास्ता दिखा सकते हैं कि सर आप हमसे यहाँ यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। कुछ ऐसे पॉइंट्स आप उसमें डाल सकते हैं जो उनके अंदर क्यूरियोसिटी उत्पन्न करेगी और आप जो चाहते हैं वो आपसे पूरे टाइम पूछते रहेंगे। तो मैंने ऐसा क्या-क्या किया या बहुत सारे जो कैंडिडेट्स थे उनके अनुभव जवाहर नवोदय विद्यालय के TGT के और अभी PGT का इंटरव्यू शुरू हुआ है, तो उन सबको सम्मिलित करते हुए मैंने एनवीएस के PGT, क्योंकि TGT का इंटरव्यू अब हो चुका है, और केंद्रीय विद्यालय के जितने इंटरव्यू भविष्य में होने वाले हैं उनके लिए सोचा कि आपको इंटरव्यू की पूरी बातें एक-एक करके मैं बता दूं। आज मैं सेल्फ इंट्रोडक्शन का आंसर कैसे दें, हिंदी में दें, इंग्लिश में दें, क्या-क्या बताएं, क्या-क्या ना बताएं, क्या छुपाना है आपको और मैक्सिमम कितना टाइम लेना है आपको। जब आप इंट्रोडक्शन दे रहे होंगे तब आपका हाव भाव क्या होगा, आप किस तरफ देख रहे होंगे और आपके बताने का लहजा क्या होगा, टोन क्या होगा, ये सारी बातें मैं आपको बताने वाला हूं, क्योंकि इस एक क्वेश्चन से आपके इंटरव्यू का जो डायरेक्शन है वो आप डिसाइड कर सकते हैं और बहुत कुछ अच्छे अंक आप यहाँ ले सकते हैं। तो सबसे पहले बात मैं आपको कर लूँ, इसका एक सैंपल दिखाऊंगा और सैंपल के साथ-साथ मैं आपको एक-एक पॉइंट डिटेल में समझाने वाला हूँ। मेरा नाम उमानाथ पांडे है और यहाँ मैं आपको डिटेल में सब कुछ बताऊं उसके पहले एक चीज़ बता दूं कि आपको हिंदी में इंटरव्यू इंट्रो देना है या आपको इंग्लिश में देना है। तो अगर आप हिंदी लैंग्वेज का इंट्रो दे रहे हैं, इंटरव्यू दे रहे हैं, तो निश्चित रूप से आप हिंदी में दे सकते हैं, वो हिंदी में पूछेंगे भी, लेकिन ज़्यादातर केसेस में वो इंग्लिश में ही पूछते हैं। तो अगर उन्होंने इंग्लिश में पूछा है तो कोशिश करें कि आपका जो इंट्रोडक्शन है वो इंग्लिश में हो, फ्लुएंट हो, अच्छे से हो और हाव भाव अच्छा होना चाहिए। कैसे होगा वो सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ। बस जल्दबाजी मत कीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो ज़्यादा बेनिफिट आपको मिलेगा। तो आइए मैं सीधे ले चलता हूं आपको सैंपल पर, और ये सैंपल मैंने ऐसे ही तैयार किया है। ये ज़रूरी नहीं है कि आपका सैंपल भी ऐसे ही हो, और हर किसी की परिस्थितियां अलग होती हैं, हर किसी के साथ में क्वालिफिकेशंस अलग होती हैं, तो आप अपने अनुसार एक सेल्फ इंट्रोडक्शन लिख करके तैयार कर लें और तैयार करके उसकी प्रैक्टिस करना शुरू कर दें। जब मैं रूम में पहुंचा, उन्होंने मुझसे कहा इंट्रोड्यूस Yourself, तो जो चीज़ें मैं तैयार करके गया था ऑलमोस्ट 90% चीज़ें मैं उसमें से भूल गया। उस पॉइंट टू पॉइंट को मैं बता नहीं पाया, लेकिन फिर भी मेरा इंट्रोडक्शन अच्छा हुआ। क्यों अच्छा हुआ मैं, मैं अभी आपको अच्छे से समझाने वाला हूँ।
तो आइए मैं आपको एक सैंपल दिखाता हूँ और सैंपल के माध्यम से समझाता हूँ कि इस कैंडिडेट ने क्या-क्या चीज़ें इसमें सम्मिलित करी थी। तो इन्होंने सबसे पहले बताया, जो इन्होंने बताया वो एग्जैक्ट बताया, सही बताया और इनके लिए सही था, बाकी आपके लिए क्या-क्या सही होगा क्या नहीं होगा ये भी मैं आपको क्लियर करके समझा दूंगा। एक बात आप ध्यान रखिए कि जब भी वो आपसे इंट्रोडक्शन के बारे में पूछते हैं तो उनका उद्देश्य होता है कि आप हमें कुछ ऐसे पॉइंट्स दो जहां से हम आपसे क्वेश्चन पूछ सकें, क्योंकि लगातार इंटरव्यू चल रहा होता है तो उनके पास भी बहुत ज़्यादा कुछ पूछने के लिए क्वेश्चंस बचे नहीं होते हैं, तो आपसे ही डायरेक्शन मांगते हैं कि भाई हम क्या पूछें आपसे। अब ऑब्वियसली आपके लिए आपके नाम से बढ़ के कोई चीज़ नहीं हो सकती, तो सबसे पहले तो आपको उनको धन्यवाद देना है कि आपने मुझे इंटरव्यू का चांस दिया, ये इंट्रोडक्शन का चांस दिया, इसलिए मैं आपको धन्यवाद देता हूँ। या आप ये कह सकते हैं रिस्पेक्टेड सर्स एंड मैम्स, अगर एक से ज़्यादा सर हैं तो सर्स, अगर एक ही मैम है या एक ही सर हैं तो सर बोल देंगे। अब नॉर्मली दोनों लोग होते हैं सर एंड मैम, तो इसलिए respected sir and ma'am, thanks for giving me a chance to introduce myself. कुछ लोग इसको बाद में भी बोलते हैं इस लाइन को, लेकिन अगर आप चाहें तो पहले ही बोल दें, क्योंकि पहले बोलने से वो इस चीज़ को सुनते हैं, लास्ट तक आते आते कई बार उनका इंटरेस्ट ख़त्म हो जाता है। तो पोलाइट वे में हल्का सा मुस्कुराते हुए आप इसको बोल सकते हैं। उसके बाद अगर उन्होंने आपका नाम लेकर के इंट्रोडक्शन बोला है कि मिस्टर शिवेश इंट्रोड्यूस योरसेल्फ, तो आपको अपना नाम नहीं बताना है, दोबारा नहीं बताना है, इस बात का ध्यान रखिएगा, क्योंकि अगर आपने दोबारा बताया इसका मतलब है कि आप इनसिंसियर हैं, आपने ध्यान से उनकी बात सुनी नहीं, उनको आपका नाम पहले से ही पता है और ऑलमोस्ट जो बायोडेटा का फॉर्म आप उनको देंगे उसमें आपका नाम मेंशन ही होगा। तो अगर उन्होंने बोल दिया है आपका नाम तो नाम नहीं लेना है, नहीं तो आपको अपना नाम ज़रूर बताना है। सर अब आप यहाँ कह चुके हैं सर मैम, तो बार-बार नहीं बोलना है, आपको बोलना है my name is Shivesh Pandey. And अब देखो ये जो बातें मैं आपको बताने जा रहा हूँ इसको आप छुपा भी सकते हो और अगर अपना पॉजिटिव पॉइंट आपको दिखाना हो तो बता भी सकते हो। क्यों बता सकते हो, इसका एक कारण है। इन्होंने कहा I belong to a lower middle class family. अपने फैमिली के स्टेटस के बारे में इन्होंने बता दिया कि भाई या सर मैं बहुत हाई फाई फैमिली से बिलोंग नहीं करता, मैं एक साधारण से परिवार से आता हूँ। अब इससे फ़ायदा क्या होगा कि अगर आपका ड्रेस बहुत हाई फाई नहीं है, बहुत अच्छे फैब्रिक या बहुत अच्छे कपड़े आपने नहीं पहने हैं, लेकिन फिर भी ठीक ठाक आपने प्रेस किया हुआ है, ढंग से पहना हुआ है, तो ये होगा कि आपके पास महंगे कपड़े तो नहीं हैं या महंगा जो भी आपके पास सामान है वो नहीं है, लेकिन फिर भी आप ढंग से आए हैं। और एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली में होते हुए अगर आपका इंट्रोडक्शन अच्छा होता है या इंटरव्यू अच्छा होता है तो ऑब्वियसली इसका फ़र्क बहुत अच्छा पड़ने वाला है, क्योंकि अगर आप लोअर मिडिल क्लास फैमिली से या लोअर क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, अच्छी इंग्लिश बोल लेते हैं, तो इसका प्रभाव बहुत अच्छा जाने वाला है। तो इन्होंने इसको इंक्लूड किया, आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पर इन्होंने बताया my father is a farmer and mother is a housewife. अगर आप बताना चाहें कि आपके पिताजी क्या करते हैं, किस पोस्ट पे हैं, अगर वो प्रभावशाली पोस्ट है तो अवश्य बताएं, क्योंकि उससे संबंधित क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। अब जैसे इन्होंने कहा कि my father is a farmer, तो इनसे फार्मिंग से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस पूछे गए कि भाई आपके पिताजी फार्मर हैं तो आपको भी कुछ आती है या नहीं। इनको आती थी तो इसका बेनिफिट इनको मिल गया। अब आगे देख लेते हैं, इसमें लिखा हुआ है अब आप कहाँ रहते हैं ये बताना ज़रूरी तो नहीं है, लेकिन इनके बताने का जो उद्देश्य था वो पूरा हुआ और इन्होंने जो बताया उससे क्वेश्चंस पूछ लिए गए। इन्होंने बताया I live in a small town situated on Indo Nepal border. इसको इन्होंने हाईलाइट किया कि मैं एक ऐसे जगह पे रहता हूँ जो भारत और नेपाल की सीमा पर स्थित है। इसमें इन्होंने डिस्ट्रिक्ट का नाम भी बताया, ऑफ सिद्धार्थनगर डिस्ट्रिक्ट, उत्तर प्रदेश। अब सिद्धार्थनगर से दो बातें आती हैं, एक तो भगवान बुद्ध से जुड़ी हुई बात आती है और दूसरा नेपाल बॉर्डर पर स्थित है, तो नेपाल और इंडिया के बारे में कुछ ना कुछ मिलता जुलता क्वेश्चन वो आपसे पूछ सकते हैं और चूंकि आप वहां से हैं तो आप बेहतर तरीके से उनको बता ले जाएंगे। तो इन्होंने जानबूझ करके ये चीज़ मेंशन किया और इससे क्वेश्चंस भी पूछे गए। तो अब आगे देखते हैं कि आपको इसके बाद आपको क्या-क्या बातें बतानी है उनको। अब आपको बताना है अपने क्वालिफिकेशन के बारे में। कुछ लोग डायरेक्ट क्वालिफिकेशन बताते हैं, तो डायरेक्ट अगर आप बताएंगे तो आपके पास टाइम बहुत कम लगेगा आपका, और कम से कम एक से डेढ़ मिनट का टाइम आपको लेना चाहिए। तो इसीलिए अब इन्होंने बताया my highest qualification is MSc in botany, कि मैंने बॉटनी से एमएससी किया है, and I have teaching experience of more than eight years. अब आठ साल से ज़्यादा का टीचिंग एक्सपीरियंस इनके पास में है, हो सकता है आपके पास एक दिन का भी टीचिंग एक्सपीरियंस ना हो, तो उस कंडीशन में आप इस चीज़ को स्किप कर दें कि मेरे पास, अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है तो इस बात को ना बताएं कि मैं फ्रेशर हूं या मैंने अभी तक नहीं पढ़ाया है, इस बात को मेंशन ही ना करें। लेकिन अगर आपके पास में एक्सपीरियंस है तो मेंशन ज़रूर करें। यहाँ इन्होंने ये नहीं बताया कि मैंने किन बच्चों को आठ साल तक पढ़ाया है। इन्होंने ये नीचे ज़रूर बताया है कि इस समय मैं क्या कर रहा हूँ, और ये बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है क्योंकि इस समय आप क्या कर रहे हैं इससे क्वेश्चंस ज़्यादातर केसेस में पूछे जाते हैं। तो इन्होंने बताया कि I am currently working as PGT biology. अब अगर आप PGT का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, इंटरव्यू देने जा रहे हैं और आपने वहां बोल दिया कि मैं PGT बायोलॉजी की तरीके के तौर पर पढ़ा रहा हूं किसी सीबीएसई एफिलिएटेड स्कूल में या आईएससी एफिलिएटेड स्कूल में, तो आप पर एक वेटेज आएगा और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाने की संभावना बढ़ जाएगी जो आपके कोर्स से रिलेटेड होगा। तो ये आपको ज़रूर बताना है दोस्तों।
<clears throat> अब इसके बाद में एक और पॉइंट है जहां से क्वेश्चंस भर भर के पूछे जाते हैं और वो है आपकी हॉबीज़। अब ऑब्वियसली हॉबीज़ में आपको कुछ भी नहीं बोल देना है। बहुत से लोग गलती करते हैं, जैसे उन्होंने बोल दिया कि मुझे घूमना पसंद है, या उन्होंने बोल दिया कि मुझे क्रिकेट खेलना पसंद है। ठीक है, आपको पसंद है, लेकिन कोशिश आप ये करें कि वहाँ पर वो हॉबीज़ बताएं जो बच्चों से रिलेटेड हों, आपके टीचिंग प्रोफेशन से रिलेटेड हों। आप वैसे हॉबीज़ में कुछ भी हो सकती हैं, लेकिन आप अगर कोशिश करें तो ऐसे क्वेश्चंस जब हॉबीज़ बता रहे हों तो उसमें ऐसी चीज़ें ऐड करें जो आगे चल करके बच्चों का, बच्चों की हेल्प कर सकती हैं या उनके को करिकुलर एक्टिविटीज़ में उनकी हेल्प कर सकती हैं। तो जो भी आपको बताना हो, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाएंगे, इस पॉइंट को ढंग से तैयार करके जाइएगा। तो इन्होंने बताया कि अगर मैं अपने हॉबीज़ की बात करूँ तो मुझे बच्चों को पढ़ाना पसंद है। अब ये तो बहुत अच्छी बात है। उसके अलावा इन्होंने बताया कि मुझे गरीब बच्चों की मदद करना पसंद है। अब इससे रिलेटेड उनसे उनसे क्वेश्चंस पूछे गए कि आप गरीब बच्चों की मदद कैसे करते हैं, तो फ्री में ट्यूशन कोचिंग दे करके, मेरे पास स्पेसिमेन बुक्स होती हैं मैं उनको प्रोवाइड करता हूँ, बच्चों को फ्री में पढ़ाता हूँ जिनके पास फीस नहीं होती है मैं उनकी फ़ीस भी कुछ हेल्प करता हूँ। तो ये बड़ा अच्छा इम्पैक्ट पड़ा पैनल पर और वो लोग काफ़ी खुश थे इस बात से। इसके अलावा इन्होंने एक और पॉइंट जानबूझ करके इंट्रोड्यूस किया, हालांकि इससे क्वेश्चंस उनसे मतलब नहीं किए गए, लेकिन ये अच्छा पॉइंट था और कई लोगों ने इसको इम्प्लीमेंट किया जिससे इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए। इन्होंने कहा कि I am very fond of singing ghazals, कि मुझे गज़ल गाना बहुत पसंद है। अब एक बात आप ध्यान रखिए कि अगर आप ऐसा कुछ लिखते हैं तो कम से कम एक या दो गाने या कुछ ऐसी गज़लें या कविताएं, अगर आपने लिखा कविताएं लिखने का शौक़ है तो ज़रूर तैयार करके जाएं, क्योंकि हो सकता है पूछ लें, क्योंकि कुछ लोगों ने लिखा था मुझे कविताएं लिखने का शौक़ है, कहानियाँ लिखने का शौक़ है, तो उन्होंने कविताएँ जो उन्होंने लिखी थी उसके बारे में कहा कि एक दो कविता मुझे एक कविता सुना के दिखाइए। कुछ लोगों ने सिंगिंग के बारे में मेंशन किया था, उनसे गाने को भी बोला गया, इसकी संभावना कम है, लेकिन आप एक पॉइंट ऐसा ज़रूर रखें जो ये सिद्ध करे कि पढ़ाई के अलावा भी आप अन्य चीज़ों में रुचि रखते हैं, और बेहतर होगा कि अगर वो रुचि आपका लिटरेचर से हो या म्यूज़िक से हो, क्योंकि कहा गया है साहित्य संगीत कला विहीना, कि साहित्य संगीत और कला ये तीन चीज़ें किसी विद्वान की निशानी हैं। इसके अलावा अगर आपके पास ये चीज़ें नहीं हैं तो अब आपको पता ही है कि क्या माना जाता है। इसके अलावा आप लास्ट में लाइन ये बोल सकते हैं दैट्स ऑल अबाउट मी, कि मुझे जो बताना था मैंने बता दिया। अब दोस्तों एक काम करिएगा, इंटरव्यू थोड़ा सा लंबा हो रहा है लेकिन सुन लीजिए।
अब आपको अपने इंटरव्यू में क्या-क्या इंट्रोड्यूस करना है, अपने आप को क्या-क्या बताना है अपने बारे में, उसको किसी पेन पेंसिल से कागज़ पर लिख लें और एक बार बोल करके देखें। अगर वो डेढ़ से दो मिनट के बीच में टाइम ले रहा है तो ठीक है, किसी भी कंडीशन में दो मिनट से ज़्यादा इंट्रोडक्शन आपको नहीं देना है, क्योंकि आप पहले ही क्वेश्चन में उनको बोर कर दें। तो इंट्रोडक्शन इस तरीके से दें कि उनकी उनके अंदर क्यूरियोसिटी डेवलप हो, उनके अंदर इंटरेस्ट डेवलप हो। अब कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जिन्होंने इस इंटरव्यू में इनका इंटरेस्ट डेवलप किया, जैसे फार्मर क्या है, मतलब भाई फार्मिंग करते हैं तो आपको भी आता है या नहीं आता है। इसके अलावा इंडो नेपाल बॉर्डर पे रह रहे हैं, वहाँ का इलाका कैसा है, वहाँ का इन्वायरमेंट कैसा है, सिद्धार्थ नगर के बारे में कुछ बताइए। उसके अलावा आपने एमएससी किया है, बॉटनी से किया है, हालांकि ये TGT के इंटरव्यू में थे तो इन्होंने बताया कि बॉटनी से क्वेश्चंस पूछे गए। जब आपने एमएससी बोल दिया तो एमएससी बॉटनी से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे गए। अब टीचिंग एक्सपीरियंस एट इयर्स का है, तो इनसे क्वेश्चन पूछा गया कि आठ साल आपने किन किन बच्चों को पढ़ाया, किस एज ग्रुप के बच्चों को पढ़ाया, क्योंकि इन्होंने क्यूरियोसिटी यहाँ छोड़ी थी और उन लोगों ने उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा। उसके बाद PGT बायोलॉजी के रूप में काम कर रहे हैं तो सीबीएसई के बारे में बताइए, सीबीएसई की गाइडलाइंस कैसे आती हैं, ये सब चीज़ें, क्योंकि PGT बायोलॉजी हैं तो आपने कभी प्रैक्टिकल करवाएंगे गए आपकी नहीं गए, ड्यूटी कैसे लगती है, ये सारी बातें पूछ करके चेक कर सकते हैं कि आप सही बोल रहे हैं या झूठ बोल रहे हैं। हॉबीज से रिलेटेड इन्होंने जो चीज़ें इंट्रोड्यूस करी थी उसमें गरीब बच्चों की मदद आप कैसे करते हैं और आपको पढ़ाने की कौन सी टेक्निक सबसे अच्छी लगती है, इसके बारे में क्वेश्चंस पूछे गए। एक बात मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि जब भी आप अपना इंट्रोडक्शन तैयार करें उसमें झूठ कुछ भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो चीज़ें बनावटी, जैसे यहाँ पर हमने लिखा तो आप भी इन चीज़ों को शामिल कर लें, ऐसा नहीं है। जो आपके साथ सही है उन चीज़ों को रहिएगा। जितना ऑनेस्ट आप रहेंगे, जितने ईमानदार रहेंगे, उतना अच्छा इम्पैक्ट आपका पड़ेगा। इन्होंने जब ये चीज़ इंट्रोड्यूस करी कि मैं लोअर मिडिल क्लास फैमिली से हूँ, तो उसका बेनिफिट इनको मिला और जब ये बाहर निकले तो एप्रिसिएशन लेकर के निकले। इंटरव्यू पैनल ने इनसे बोला कि वेरी गुड, आपका इंटरव्यू बहुत अच्छा रहा and wish you all the best for your job. तो इतनी चीज़ें इंट्रोडक्शन इंट्रोडक्शन के माध्यम से इन्होंने डिसाइड करवाई। अब देखो बच्चों, दोस्तों, एक साथ एक बात और ध्यान रखिएगा आप लोग कि जब भी आप इंट्रोडक्शन दे रहे हो तो आपको सबको देखना है। जितने सर लोग बैठे हैं, जो मैम लोग हैं, उनको सबको कम से कम एक बार देखना है। अपनी निगाहें नहीं झुकानी है, आंख में आंख मिलाना है, बहुत ज़्यादा घूरना नहीं है, बस ये है आंख मिलाना है और मुस्कुराते हुए अपना इंट्रोडक्शन देना है। आप अपनी मुट्ठियों को कस के नहीं पकड़ेंगे, अपने दोनों हाथ को अपने फाइल पर रखे रहें या सामान्य रूप से रिलैक्स होकर के बैठे। और जब भी इंट्रोडक्शन पूछेंगे ना, इसके बाद वो आपको इजी फील कराएंगे। इंटरव्यू बोर्ड बड़ा ही फ्रेंडली होता है, आपको किसी भी तरीके से दिक्कत नहीं आएगी, तो बिल्कुल भी ना घबराएं, हल्का सा मुस्कुराएं, उसके बाद आंसर देना शुरू करें। और जब आप लास्ट में That's all about me कहने के बाद भी थोड़ा सा मुस्कुराएं, इससे बड़ा अच्छा इम्पैक्ट आप पर पड़ता है। एक बात और ध्यान रखिए कि हो सकता है कि आपको पहला आंसर देने में घबराहट महसूस हो रही हो, तो थोड़ा सा रिलैक्स फील हो और शुरुआत में जब आप किसी रूम में जाएं इंटरव्यू देने के लिए तो लंबी लंबी दो तीन सांसें लेकर के जाएं ताकि ऑक्सीजन ढंग का रहे और आपको घबराहट कम हो। तो घबराएं नहीं, आराम से अपना इंट्रोडक्शन दें और जो जो चीज़ें आपके बारे में हैं रियल होकर के बताएं। अब जब मैं इंटरव्यू पैनल में पहुंचा, इंटरव्यू के रूम में पहुंचा, तो मैं ये सारी चीज़ें भूल गया जो चीज़ें मैंने तैयार करी थी, लेकिन वो चीज़ें मैं भूला ज़रूर, लेकिन उन्हीं चीज़ों को मैंने दूसरे ढंग से बताया। मतलब जो सेंटेंस मैंने तैयार किया था, फॉर एग्जांपल अगर आपने ये चीज़ तैयार किया है तो हो सकता है आप भूल जाएं पहली लाइन क्या बोलनी है, इसके बाद क्या आएगा। तो अगर आपके पास टाइम हो तो 100-200 बार आप इसको बोलें, कम से कम 10-20 बार डेली बोलना शुरू करें और शीशे के सामने खड़े होकर के बोलना शुरू करें, तो ये लाइनें तो आपको भूल जाएंगी। एग्जैक्ट आप ऐसे नहीं बोल पाएंगे, लेकिन चूंकि जब बार-बार आप बोले रहेंगे तो फ्लुएंसी बढ़िया हो जाएगी और आपके सबकॉन्शियस माइंड में ये चला जाएगा, तो आप भूल करके भी ये सारी बातें ज़रूर बता ले जाएंगे। जैसे क्वालिफिकेशंस बतानी ही बतानी है, टीचिंग एक्सपीरियंस अगर है तो बताना ही बताना है। अगर आप अपनी फैमिली के बारे में बताना भूल गए कोई बात नहीं है, आपको कम से कम कुछ चीज़ें ज़रूर बतानी है, जैसे आपका नाम ज़रूर बताना है, आपको थैंक यू ज़रूर बोलना है, आप कहाँ रहते हैं भूल जाएं कोई बात नहीं, अगर आप चाहें याद है तो ज़रूर बताएं, हाईएस्ट क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस ज़रूर बताना है। इस टाइम कहाँ क्या कर रहे हैं ये भी ज़रूर बताएं और हॉबीज़ के बारे में भी आपको नहीं भूलना है। तो इतनी चीज़ें तभी होंगी दोस्तों जब आप बार-बार कहे रहेंगे। तो मैंने चूँकि अच्छे से प्रैक्टिस करी थी तो दो तीन चीज़ों का फ़ायदा मिला। एक तो फ्लुएंसी अच्छी रही और फ्लुएंसी अच्छी होने से फ़ायदा ये मिला कि उनको ये लगा कि हाँ ये ढंग से बोल पा रहे हैं इंग्लिश, और फ्लुएंसी अच्छी हुई तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस आता है, आप कहीं फंसेंगे नहीं, हिचकिचाएंगे नहीं, और दूसरा उनको ये पता चल जाता है कि आपकी इंग्लिश अच्छी है। तो इससे कई सारी चीज़ें एक साथ पता चलती हैं और जब आप प्रैक्टिस किए रहेंगे ना तो आपका कॉन्फिडेंस डाउन नहीं होगा। आप भले ये चीज़ें याद ना रह जाएं, आप भूल जाओ तो नेचुरल चीज़ें निकलेंगी, लेकिन ढंग से निकलेंगी और आपका इंट्रोडक्शन बड़ा अच्छा होगा। अब वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। मैं इसके बाद क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं उससे रिलेटेड भी वीडियोस आगे लेकर के आने वाला हूं, तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। Wish you all the best for your interview. Thanks for watching this video.